हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। एक मार्च से एक अप्रैल, इस एक महीने में बहुत सारे स्टूडेंट्स के सपने पूरे हुए। ये भी कहना गलत नहीं होगा कि ये एक महीना सपनों को पूरा करने वाला महीना रहा। इस एक महीने में बहुत सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आए कि सर मेरा आरआरबी पीओ में, आरआरबी क्लर्क में, एसबीआई पीओ में, sbi clerk की वेटिंग लिस्ट में, आईबीपीएस की रिजर्व लिस्ट में और IBPS PO, IBPS clerk में सिलेक्शन हुआ। और कहीं ना कहीं बहुत खुशी होती है जब आप सभी के कमेंट आते हैं कि मेरा सिलेक्शन हो गया। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया और बहुत कम कम नंबरों से उनका सिलेक्शन रुका है और कहीं ना कहीं बहुत दुखी हैं, उदास हैं अपने रिज़ल्ट को लेकर। लेकिन आप एक चीज़ समझिए, जिनका सिलेक्शन हुआ और उनके कमेंट आते हैं कि मेरा सिलेक्शन हो गया, तो हम कमेंट पढ़ते हैं तो हमें क्या लगता है कि इनका सिलेक्शन हो गया, लेकिन हमको ये नहीं पता कि इस सिलेक्शन के पीछे उनका सफ़र कितना लंबा था, कितना कठिनाइयों भरा रहा, कितनी सालों से तैयारी कर रहे थे, कितने एग्ज़ाम दे चुके, कितना फेलियर देखा। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो चार साल, पाँच साल, छः साल से तैयारी कर रहे थे, पंद्रह, बीस, पच्चीस एग्ज़ाम दिए, कहीं ना कहीं वो भी इस रिज़ल्ट के पहले दुखी हुआ करते थे अपने रिज़ल्ट को लेकर, क्योंकि उनका सिलेक्शन नहीं हुआ पहले। लेकिन उन्होंने मेहनत करना कभी नहीं छोड़ी। उनको खुद पे विश्वास था कि नहीं यार, सिलेक्शन तो हमें मिलेगा, हम मेहनत करेंगे तो सिलेक्शन भी हमें मिलेगा, क्योंकि हम फाइनल स्टेज तक पहुंच चुके हैं। उन्होंने मेहनत को बरकरार रखी और आज रिज़ल्ट ये है कि उनका सिलेक्शन हुआ है। अब ऐसा तो है नहीं कि सारे स्टूडेंट्स नए हैं कि पहला दूसरा एग्ज़ाम था उनका वो सिलेक्शन मिला। अभी आप दुखी हो अपने रिज़ल्ट को लेकर, कहीं ना कहीं वो भी दुखी दुखी हुआ करते थे अपने रिज़ल्ट को लेकर। मेरा एक दोस्त है, उसका एक दोस्त है, वो चार पाँच साल से तैयारी कर रहा था। मेरे दोस्त ने बताया कि यार चार पाँच साल से तैयारी कर रहा है, काफ़ी मेहनत कर रहा है, बट सिलेक्शन नहीं मिला अभी तक। तो मैंने एक चीज़ बोली थी कि यार हंड्रेड परसेंट इसको सिलेक्शन मिलेगा, क्योंकि इसका जो खुद पे विश्वास है ना वो बहुत मजबूत है और यही वजह है कि वो मेहनत कर रहा है। बहुत सारे लोग बोलते थे कि यार चार पाँच साल हो गए, कोई ना कोई जॉब कर लो, लेकिन वो एक चीज़ बोलता था कि मुझे नहीं पता कि मेरा सिलेक्शन कब होगा, लेकिन मुझे ये पता है कि एक दिन मेरा सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होगा। और अभी आईबीपीएस का रिज़ल्ट आया, उसका क्लर्क में सिलेक्शन हुआ। मेरे दोस्त ने बताया कि यार उसका सिलेक्शन हो गया, बहुत ही ज़्यादा खुशी महसूस हुई, क्योंकि हमें पर्सनली मैं उसे इतनी अच्छे से नहीं जानता, लेकिन फिर भी कोई चार पाँच साल से इतनी फेलियर देखने के बाद इतनी मेहनत कर रहा है और सिलेक्शन लिया, इससे बड़ी बात और कुछ भी नहीं है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यार इनका सिलेक्शन हो गया, ये काबिल था, इनका सिलेक्शन नहीं हुआ, ये काबिल नहीं था। मेरी नज़र में दोनों काबिल थे, जो फाइनल स्टेज तक पहुँचे दोनों काबिल थे। अब आप एक चीज़ समझिए, मान लीजिए क्लर्क का रिज़ल्ट आया, 48 कट ऑफ गई मान लीजिए, किसी की 48.10 आए, किसी की 47.90 आए। अंतर क्या है? जिसके 48.10 है उसका सिलेक्शन हो गया, जिसके 47.90 है उसका सिलेक्शन नहीं हुआ। लोगों को क्या लगेगा कि भाई ये काबिल था इसका सिलेक्शन हो गया, ये नहीं था इसका सिलेक्शन नहीं हुआ। मान लीजिए अगला रिजल्ट पीओ आता है और जिसका क्लर्क में नहीं हुआ था उसका पीओ में हो जाता है, और जो जिसका क्लर्क में सिलेक्शन हुआ था उसका पीओ में नहीं होता, नहीं हुआ, तब हम क्या कहेंगे कि ये काबिल था ये काबिल नहीं था। तो बिल्कुल नहीं, जो फाइनल स्टेज तक पहुंचा बिल्कुल काबिल थे, बस दिन आपका नहीं था। और ऐसा भी नहीं है कि हर दिन आपका नहीं है, अगला रिजल्ट आपका है, अगली सीट आपकी है, अगला एग्ज़ाम आपका है। आप बैंकिंग की तैयारी कर रहे हो, आपको पता है कि हर दो ढाई महीने में या डेढ़ महीने में आपको कोई ना कोई एग्ज़ाम देखने को मिल जाता है। और ये बहुत अच्छी बात है कि साल भर में काफ़ी एग्ज़ाम देने को मिल जाते हैं, तो कहीं ना कहीं मौके बहुत रहते हैं आपके पास। तो आपको बिल्कुल यहाँ से रुकना नहीं है, आप रुकने वालों में से भी नहीं हो, क्योंकि आपको खुद पे विश्वास बहुत मजबूत है कि नहीं यहाँ सिलेक्शन तो मिलेगा, हम यहाँ तक पहुँच सकते हैं तो हम फाइनल स्टेज तक पहुँच सकते हैं, तो हम सिलेक्शन क्यों नहीं ले सकते। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो रिज़ल्ट को भुलाकर आगे बढ़ते हैं, वो एक नई शुरुआत करते हैं। उन्हें पता है कि हमें शुरुआत कैसे करनी है, फाइनल स्टेज तक कहाँ कैसे पहुँचना है और जहाँ गलती हुई उसको कैसे सुधारना है और सिलेक्शन हमें कैसे लेना है। तो आप भी बस उसी चीज़ को नोट कीजिए कि मेरी गलती कहाँ हुई है, उस गलती को मैं अगले एग्ज़ाम में बिल्कुल नहीं करूँगा और अगली सीट जो है वो मुझे पक्की करनी है। हंड्रेड परसेंट आपका S B I clerk, S B I P O और एल आई सी जो भी रिज़ल्ट आएंगे ना, हंड्रेड परसेंट अगला कमेंट आपका होगा कि सर मेरा सिलेक्शन हुआ है। अभी आप दुखी हो, उदास हो, उस टाइम आप बहुत ज़्यादा खुश हो गए कि नहीं सर मेरा सिलेक्शन हो गया। तो बिल्कुल मेहनत बरकरार रखिए। ऐसा नहीं होता है कि अभी सिलेक्शन नहीं हुआ तो आगे सिलेक्शन नहीं होगा। आपको तो यहाँ तक आप पहुँच चुके हो, आपको पता है कि यहाँ तक कैसे पहुँचना है। बहुत सारे स्टूडेंट्स को तो शुरुआत ही करनी है, जीरो से शुरुआत करनी है, और उनका भी जो विश्वास है मजबूत रहता है, वो शुरुआत करते हैं, सिलेक्शन भी लेते हैं। आप तो फिर भी यहाँ तक पहुँचे हो मेहनत करके, तो आपको पता है कि हमें फाइनल सिलेक्शन कैसे लेना है और आप लोगे। बस मेहनत करिए, हंड्रेड परसेंट अगला रिजल्ट आपका होगा। इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट का कि सर मेरा सिलेक्शन हो गया। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।